फैसला नंबर पाँच, सीएम योगी के निर्देश पर पुलिस बल के लिए छियासी राजपत्रित और पाँच हजार दो सौ पचानवे अराजपत्रित नए पदों को शासन की मंजूरी मिली।
तो अभी आपने सब कुछ सुन लिया होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 40 जो बड़े फैसले लिए गए हैं यूपी गवर्नमेंट की तरफ से, इसमें एक फैसले को शामिल किया गया जिसका फैसला नंबर पाँच यहाँ पे आप सभी को बताया गया। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सीएम योगी के निर्देश पर पुलिस बल के लिए छियासी राजपत्रित, तो यहाँ पे क्लियर आप सभी देख सकते हैं पुलिस बल यहाँ पे आपका शब्द आया। बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूजन रहता है कि कौन से विभाग में ये भर्ती निकली हुई है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पुलिस विभाग की यहाँ पे बात की जा रही है जिसमें छियासी राजपत्रित पदों की बात की जा रही है। राजपत्रित पदों का सीधा सा मतलब आपका ये हो गया, क्योंकि आप सभी को पता है राजपत्रित सीओ से स्टार्ट होता है और यहीं पे आपकी जो वैकेंसी होती है इसी की वैकेंसी निकाली जाती है यूपीपीसीएस के थ्रू, यानी छियासी जो आपके पद होंगे वो सीओ के पदों की यहाँ पे भर्ती करवाई जाएगी। ये तो आपके सीओ के पद हो गए जिससे हमें कोई खास लेना देना नहीं है। हालांकि जो लोग इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं डेफिनेटली वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएट जो भी कैंडिडेट होंगे वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब इसके बाद जो बात आती है वो आती है बावन सौ पचानवे अराजपत्रित पद नए पदों को शासन की मंजूरी। तो यहाँ पे क्लियर देख सकते हैं कि यहाँ पे जो बात की जा रही है पुलिस बल के जो पद हैं नए पद हैं उनके यहाँ पे बात की जा रही है और यहाँ पे पाँच हज़ार दो सौ पचानवे अराजपत्रित पदों की बात की जा रही है। तो यानी सीओ से आपका राजपत्रित स्टार्ट होता है, रजिस्ट्रेट होता है, उससे नीचे जो आपका पद होता है आप सभी को पता है इंस्पेक्टर का पद होता है और इंस्पेक्टर की कभी कोई वैकेंसी नहीं निकाली जाती। आप अच्छी तरह जानते हैं कि जो विभाग में वैकेंसी निकाली जाती है अराजपत्रित पदों पर, वो उसके लिए जो सबसे बड़ी भर्ती होती है वो होती है एसआई, यानी सब इंस्पेक्टर के पदों की भर्ती निकाली जाती है। सब इंस्पेक्टर से प्रमोट होकर ही इंस्पेक्टर बनता है, तो कोई भी इंस्पेक्टर की भर्ती नहीं होती। यानी कि जो आपके पाँच हज़ार दो सौ पचानवे पदों की जो भर्ती होगी, ये पदों की जो भर्ती हो सकती है वो आपकी हो सकती है एसआई की हो गई, एएसआई की हो गई, हेड कांस्टेबल की हो गई। अब एएसआई आपका लेखा या किसी अन्य विभाग में भी हो सकता है, हेड कांस्टेबल की हो गई और आपकी कांस्टेबल की हो गई। तो इन्हीं पदों के लिए भर्ती की बात की जा रही है। पाँच हज़ार दो सौ पचानवे आपके इन्हीं पदों के लिए भर्ती होगी। आप इसके लिए बेफिक्र रह के समझ सकते हैं क्योंकि अराजपत्रित की बात की जा रही है। तो क्लियर मैंने आप सभी को कर दिया, अराजपत्रित आपका इंस्पेक्टर से स्टार्ट होता है नीचे और आप देख सकते हैं इंस्पेक्टर भी अराजपत्रित में आता है और इंस्पेक्टर की भर्ती आपकी नहीं निकलती। तो ये आप सभी के लिए अच्छा मौका हो सकता है। ये जो भर्ती होंगी वो आपकी sub inspector, ASI, head constable, constable, इन सभी की भर्ती को मिला के आपकी भर्ती निकाली जाएगी। और ये बहुत ही अच्छी बात है कि गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पे डिसीजन लिया गया है। बहुत सारे लोगों को ये भी रहता है कि ये फेक तो नहीं है। आप आराम से जाएँ और टीवी नाइन उत्तर प्रदेश पे जाके आप चेक कर सकते हैं। टीवी नाइन उत्तर प्रदेश उत्तराखंड एक चैनल है, वहां पे जाके भी आप देख सकते हैं। अगर आप चाहें तो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से जो सौ दिवसीय कार्य योजना हंड्रेड डेज के लिए जारी की गई है, जिसमें बताया गया कि आगे अगले सौ दिनों के अंदर अंदर कौन कौन से कामों को करवाया जाएगा, तो उसे जाके आप चेक कर सकते हैं। उसमें भी आप सभी को ये जो काम है वो आप सभी को मिल जाएंगे और उसमें भी आपको क्लियर हो जाएगा। तो यूपी गवर्नमेंट की तरफ से ऑफिशियली इसे अनाउंस किया गया है। हमारी जो कोशिश रहती है वो ये रहती है कि आने वाली भर्तियों के बारे में आप सभी को पहले से ही अपडेट देना, क्योंकि मान के चलिए आज आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा तो सभी को पता चल ही जाएगा, उसके बाद तो सब लोग इसकी तैयारी करते हैं। लेकिन अगर पहले से आपको इसके बारे में आइडिया रहता है तो निश्चित रूप से आप उसके लिए पहले से ही मेंटली प्रिपेयर होने लगते हैं और आपकी जो तैयारी होती है वो काफ़ी लोगों से बेटर हो जाती है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो जानकारी आप सभी को दी गई है एकदम से स्पष्ट और क्लियर हो गई होगी और वीडियो आप सभी को जरूर पसंद आई होगी। आगे भी इसी तरीके की जो भी भर्ती से संबंधित कोई भी अपडेट होगी आप सभी को बताते रहेंगे। बहुत सारे लोगों को ये शिकायत रहती है कि यहाँ पे भर्ती के बारे में तो बहुत जानकारी रहती है लेकिन भर्ती नहीं आती। मेरे भाई ऐसा नहीं है, क्योंकि हम भर्ती आने से पहले आप सभी को अपडेट देते हैं तो भर्ती आने में थोड़ा सा समय लगता है। आप देखिए यहाँ पे जैसे भर्तियों की बात की गई है तो यहाँ पे नए पदों को मंजूरी दी गई है, शासन को मंजूरी दी गई है सीएम की तरफ से। अब यहाँ पे जब शासन की तरफ से मंजूरी दे दी गई है तो ऐसा तो है नहीं कि कल ही इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, जिसके नोटिफिकेशन को जारी होने में थोड़ा सा समय लगेगा और समय लगेगा तो डेफिनेटली आप समझ सकते हैं कि थोड़ा सा समय लगेगा तो देरी तो होगी, और देरी होगी तो आप इस चीज़ को ये ना समझें कि ये वैकेंसी नहीं आएंगी। निश्चित रूप से ये वैकेंसी आएंगी, बस थोड़ा समय लगता है और उस समय के अंतराल के बाद ये वैकेंसी रिलीज हो जाती हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि इन फ्यूचर आने वाली हर एक अपडेट रेगुलर आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।